उत्तर प्रदेश की 80 लोगसवा सीटों पर उत्तर प्रदेश में काटे के मुकाबले की जानकारी मिल रही है लेकिन आपको ये बता देते हैं कि दो सीटे ऐसी हैं जिने कॉंग्रिस की परंपर आकर सीट माना जाता है कॉंग्रिस का गड़ कहा जाता है और जो ख़वर उन सीटों को लेकर आ रही है वो चौकाने वाली है हम बात कर रहे हैं राइबरेली और अमेठी की देखे अब तक कॉंग्रिस प्रत्याशी के नाम तै भी नहीं हो पाए है और जिन नामों की चर्चा लगातार हो रही है उन नामों पर भी संशे बना हुआ है देखी रिपोर्ट अमेठी राइबरेली से चुनाओ लड़ने की हामी नहीं भरी तो में बहुत ही आश्र की बात है कि इतनी बड़ी पार्टी के जो सबसे सीनियर लीडर्स हैं उनमें चुनाओ लड़ने के प्रती इतनी उदासिंता कह लें या इतनी अनिर्णे की इस्थिती है यह कहीं न कहीं यह दिखाता है कि या तो उनके चुनाओ लड़ने के ऊपर पार्टी के अंदर ही एक तरह का कंसेंसिस नहीं है विचार एक नहीं हो पा रहा है या यह दोनों लोग खुद ही चुनाओ लड़ने के बहुत जादा एकचुक नहीं है सूत्रों के हवाले से खबर है कि राहूल गांधी एक ही परिवार के सभी सदस्यों के संसत में होने को राजनीतिक रूप से सही नहीं मानते इस मसले पर मरका अरजुन खटके और वेडू गोपाल में बातचीज जारी है वही कल प्रियंका गांधी और खटके के बीच भी इसी मुद्बे पर बातचीज हुई थी तो क्या ये माना जाए कि राहूल गांधी परिवारवाद के खिलाफ खड़े हैं क्योंकि पियम मोदी ने भी कॉंग्रेस दपा के परिवारवाद पर यूजटीन के इंटर्व्यू के दौरान करार अप रहार किया था तो इस उसमें आप इस चुनाव को कैसे देखते हैं रहूल जी आप जितने गर्व से सब उतरे हैं सब उतरे हैं सब उतरे से चार बार बोल रहे हैं ये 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 मजबुरी है क्या है परिवार के लोगों को उतारना पड़ रहा है ये मजबुरी है ये उनका मूल करेक्टर के इसके सिवा उनके बद को है ही नहीं है फैमिली मेंबर को लिए लड़ना फैमिली मेंबर के लोगों के लड़वाना यही खेल है आचा यह पहले इखटे नहीं है यह कै भई पहले भी इखटे आ चुके हैं बार बार इखटे आ चुके हैं लेकिन उत्तरप्रदेश की जनता को अपना भविश्च क्या है उसकी समझ इदर राहुल प्रियंका की नानुकुर चल रही है उधर केंद्रिय मंत्री स्मृत्री रानी एक दिर पहले ही अपना नामांकन कर चुकी है वैसे भी बीजेंबी अमीठी में मुकमल तैयारियां कर चुकी है जबकि राहुल गांधि और प्रियंका गांधी वाटरा के कि उनको आत्मविश्वास नहीं है वो दिखाता है। उत्तपदेश में जिस प्रिकार की आज सित्थी बनी हैं वो अपनी परंपरा गज़ सीटे छोड़ कर भागे हैं नहीं मानता वो रिवड़ने की हम्मत कर पाएं। प्रेंका जी, जाहूल जी लड़ें इसके लिए प्रदेश कॉंग्रेस कमेटी की तरफ से भी एक प्रस्ताव पास करके वेजा गया है। और सेंट्रल एलेक्शन कमेटी CEC में भी यही निवेदन किया गया है कि परवार से कोई नो कोई जुनाव लड़े। तो निर्ने हो जा जो काने वाले परणाम है। अमेठी के उम्मीदवार की गटरी कब खुलेगी यह सब जानना चाहते हैं क्योंकि आपको बता देते हैं मैं इस दो दिन बचे हैं अब नामांकन के लिए अब देखना बहुत जरूरी होगा क्योंकि जानकारी जो मिल रहे हैं उसके मताबिक ना प्रियंका गांधी सब्सक्राइब जानना चाहते हैं ऐसे में कौन उम्मीदवार होगा यह जानना जरूरी है फिलालिक छोड़े से ब्रेक के लिए अनुकना होगा जल लोटेंगे